नमस्कार मित्रों, Sociology with Dhruv Dixit channel में आपका मैं स्वागत करता हूँ। जी हाँ, आज 9 अगस्त है, विश्व जनजाति दिवस मनाया जाता है। आदिवासी दिवस मनाने के पीछे जनजाति समाज को संग्रहित करना है, एकत्रित करना है। आज इसी दिन पे एक गर्व की बात है भारत के लिए कि 9 अगस्त 2022 को देश की राष्ट्रपति पद, जो कि सर्वोच्च पद है देश का, उस पर जनजाति समाज की महिला श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, ये द्रौपदी मुर्मू के निर्वाचन का जो हुआ है निर्वाचन, भारतीय लोकतंत्र में सामाजिक सहभागिता के रूप में इसको हम देख सकते हैं। मैं नई दुनिया इंदौर में एक लेख पढ़ रहा था, बिहार विधान परिषद के पूर्व सदस्य श्री हरेंद्र प्रताप जी का। उन्होंने बहुत कुछ दिया कि जिस जनजातीय समाज से आती हैं द्रौपदी मुर्मू जी, उसका इतिहास उन्होंने बताया। आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, इसमें भारत के सर्वोच्च पद पे महिला, वो भी जनजाति समाज का प्रतिनिधित्व करने वाली श्रीमती द्रौपदी मुर्मू का निर्वाचित होना अपने आप में एक महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि सत्रह सौ सत्तावन के प्लासी का जो युद्ध हुआ था, नाइन सेवनटीन फिफ्टी सेवन में प्लासी के युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना ने नवाब सिराजुद्दौला को हरा दिया था और अपने शासन विस्तार की योजना बनाई थी। ईस्ट इंडिया कंपनी के विस्तार में उनका पहला संघर्ष जो हुआ है वो संताला, संताल जनजाति के संताल जनजाति है जो सुंदरा मुर्मू के पुत्र तिलका मांझी से हुआ। हाँ, तिलका मांझी हम सभी जानते हैं ना, तिलका मांझी भी संताली है। अंग्रेज जब जंगलों की मूल्यवान संपत्ति लूटने लगे तो तिलका मांझी ने आह्वान किया अंग्रेजों से लड़ाई का। सत्रह सौ इकहत्तर से सत्रह सौ चौरासी तक तेरह साल जो युद्ध चला उसमें अंग्रेजों के खिलाफ तिलका मांझी का नेतृत्व था। और एक दिन ऐसा आया जब अंग्रेज तिलका मांझी उनकी गुरिल्ला सेना पर आक्रमण कर उन्हें गिरफ्तार करने में सफल हो गए। सत्रह सौ चौरासी में भागलपुर में एक चौराहे पर तिलका मांझी को फांसी पर लटका दिया गया और भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के पहले स्वतंत्रता सेनानी तिलका मांझी की यहाँ से शुरुआत होती है। तो हम कह सकते हैं कि जनजातीय समाज जो है स्वतंत्रता संग्राम का पहला स्वतंत्रता संग्राम सेनानी अगर है तिलका मांझी है। और उन्होंने कहा था उस वक्त, सबसे पहले कहते हैं कि हाँ, हांसी हांसी हंसी चढ़वो फांसी, ये गीत गाया था, हांसी हंसी चढ़वो फांसी, जो बाद में हमारे देश में क्रांतिकारियों का बलिदानी का गीत बन गया, बलिदान गीत के नाम से जाने लगा। और तिलका मांझी नाम से अंग्रेजों ने इसको कहा कि इसके खिलाफ हमको आंदोलन करना है। तिलका मांझी जो है देश के लिए खतरा, उसको फांसी पे चढ़ा दिया था। अर्थात सच्चाई है कि मुर्मू परिवार जो है द्रौपदी मुर्मू परिवार उसी परिवार से है। अंग्रेज़ जनजाति आदिवासी प्रतिरोध इतना डर गई थी कि उसने पहाड़, जंगल, खनिज संपदा से बेदखल करने के लिए समाज को इन सबको राष्ट्रीय संपदा घोषित कर दिया और उसमें बोले आप, आपका प्रवेश नहीं होगा। अठारह सत्तावन में स्वतंत्रता संग्राम का जो युद्ध हुआ उसमें पूर्व संताल परगना ने एक बार पुनः ईस्ट इंडिया के खिलाफ विस्तारवाद के लिए उठ खड़ा हुआ आंदोलन किया। अठारह सौ पचपन छप्पन में संताल का विद्रोह, उसका नेतृत्व करने वाले थे सिंधो मुर्मू, कान्हा मुर्मू, चाँद मुर्मू, भैरवा मुर्मू, ये चारों भाई थे। और सशस्त्र ब्रिटिश विद्रोह और उसके द्वारा थोपी गई जमींदारा प्रथा के, जमींदारी प्रथा के खिलाफ था ये आंदोलन। इसे हूल आंदोलन कहा जाता है। हूल आंदोलन के लिए कहा जाता है कि पहला हमारा आंदोलन है। चूँकि आदिवासियों के पास उस वक्त पारंपरिक तीर धनुष कमान होते थे और अंग्रेज़ सेना आधुनिक हथियारों से लैस थी, अतः <coughs> युद्ध तो अंग्रेज़ जीत गए, लेकिन 30 जून को झारखंड प्रांत के भोगनाडीह में हूल दिवस तभी से मनाया जाने लगा, क्योंकि इसी दिन कान्ह मुर्मू को फांसी दी गई थी। हूल दिवस का कार्यक्रम होने के कारण संतालियों की वर्तमान पीढ़ी अपने इतिहास से जुड़ जाती है। जब भी हूल दिवस होता है तो संथाली अपने आप को कान्हा मुर्मू से जोड़ लेते हैं और 30 जून को हूल दिवस मनाते हैं। इस बार तिलका मांझी के संघर्ष से वर्तमान को जोड़ा जाता है। संतालों पर अंग्रेज़ और ईसाई मिशनरी का दमन कैसा था इसको जानना चाहिए। इसे बहुत अच्छे से श्री हरेंद्र प्रताप जी ने समझाया। अंग्रेज़ों के उत्पीड़न से बचने के लिए संतालों को पलायन करना पड़ा। वो पलायन के लिए बाध्य हो गए। संताल परगना से पलायन कर वे असम के बोडो क्षेत्र तक पहुँच गए। वहाँ भी वे सुरक्षित नहीं थे। ईसाई मिशनरियों ने मतांतरित बोडो को से उन पर आक्रमण करवाया कि इनको भाई मारिए, भगाइए। रायरंगपुर में बौद्ध जो रायरंगपुर है जहाँ से द्रौपदी मुर्मू आती है, मयूरभंज जिले से, वहीं से शुरुआत हुई थी। इस जिले की आबादी में आज भी उनसठ परसेंट जनजाति है। द्रौपदी मुर्मू जहाँ से आती हैं और जिस जिले का प्रतिनिधित्व करती हैं वहाँ पे उनसठ परसेंट जनजाति आदिवासी हैं और उनमें संताल जनजाति तैंतालीस परसेंट है। अब देखिए मतांतरण जो होता है, मतांतरण के बाद भी ईसाई मिशनरियाँ इनको संतालों का मतांतरण नहीं करा पाई। इस जिले में मात्र पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट ही संताल ईसाई बन पाए। उड़ीसा में forty one point nine four Oraon, thirty nine point zero seven percent Kharia और इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत मुंडा जनजाति के लोग ईसाई बने हैं। लेकिन संताल मात्र point eight eight four percent, point eight four percent ही ईसाई बने हैं। अब इससे सटे हुए उड़ीसा से बंगाल में देखें, यहाँ forty seven point four two percent Santal है। यहाँ इनके मतांतरण का percentage three point six two percent है। झारखंड में इकतीस दशमलव आठ छः प्रतिशत संतालियाँ हैं, वहाँ बत्तीस दशमलव आठ परसेंट मुंडा, छब्बीस दशमलव एक छः परसेंट उरांव ईसाई बन गए। लेकिन इकतीस दशमलव आठ छः परसेंट संताल में सिर्फ आठ दशमलव पाँच सात परसेंट ही संताल ईसाई बने।
तो जनजाति समाज के विभिन्न समुदायों में संताल समाज जो है ईसाई पंथ में मतांतरण करने में विदेशी मिशनरियाँ फेल हुई हैं, क्योंकि इनके पीछे संताल समाज जो है उनकी अपनी संस्कृति, संघर्ष और परंपरा के प्रति एक श्रद्धा और स्वाभिमान है। मतांतरण अतम राष्ट्र के विरुद्ध जाना, लेकिन ये बिल्कुल भी इसके खिलाफ नहीं गए। और उसी में का नतीजा है कि देखिए आज सर्वोच्च पद पे संताल समाज की श्रीमती द्रौपदी मुर्मू है। ढाई सौ वर्षों की परंपरा और पूजा पद्धति पर ईसाइयों ने बहुत आक्रमण करा मिशनरीज ने, लेकिन संतालियों को झुका नहीं पाए, संताली झुके नहीं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी संताली हैं। महामहिम पे निर्वाचन पर उनके निर्वाचन से, महामहिम पद पर निर्वाचन से पूरे आदिवासी विशेषकर संताली समाज में एक नया उत्साह और विश्वास का संचार हुआ है। और आज संताल तो कल पूरा आदिवासी समाज ही ईसाई मिशनरियों के जो राष्ट्रघातक जो आंदोलन चला रहे हैं पंथ परिवर्तन के, उसके खिलाफ उठ खड़ा हुआ है और ईसाई समाज को पूरे को समर्पित कर रहा है। ये जो 9 जुलाई है, विश्व आदिवासी दिवस या जनजाति दिवस, वास्तव में एक बहुत महत्वपूर्ण दिवस है। जनजाति समाज को एकत्रित करने का समाज के एक प्रमुख अंग है और भारत में एक बहुत बड़ा संदेश गया है, क्योंकि स्वतंत्रता के पहले से ही ये अपने राष्ट्र के लिए, अपने समाज के लिए संघर्षरत रहे, आज़ादी की लड़ाई लड़ी। हूल हूल आंदोलन कह लें या तिलका मांझी का आंदोलन कह लें, यहाँ जबलपुर में भी अगर आप देखें रानी दुर्गावती का आंदोलन, ये व्यवस्था के खिलाफ अपने समाज को, अपने संगठन को, अपने समूह को संगठित करने के लिए सदैव संघर्ष रहे। सीमित संसाधनों में जीवन यापन करने वाले, जल जंगल जमीन के साथ जुड़े हुए लोग हमेशा बहुत सच्चे, सरल और निष्कपट होते हैं। जब इन्हीं में से कोई अगर राष्ट्रपति बनता है सर्वोच्च पद में, वो हम सभी के लिए गौरव की बात है, क्योंकि जनजाति समाज जो आदिवासी दिवस मनाया जाता है, इसको मूल निवासी के रूप में जानना चाहिए कि वास्तव में हम सभी कहीं ना कहीं जनजाति समाज से जुड़े हैं। हमारे पूर्वज, हम सब, हम मूल निवासी हैं और राष्ट्र के प्रति हमारी निष्ठा महत्वपूर्ण है। तो ये संताली समाज का इतिहास है, जिसे हरेंद्र प्रताप जी ने बहुत अच्छे से बताया और वास्तव में हम सभी के लिए गर्व की बात है कि श्रीमती द्रौपदी मुर्मू उसी संताल समाज की एक सक्रिय सदस्य।